Hello guys, welcome back to my channel drama series part 8 तक की स्टोरी आपको पिछले वीडियो में बता चुकी हूँ, जिसका लिंक आपको मेरे वीडियो सेक्शन में मिल जाएगा। पिछले एपिसोड में हमने देखा था कि मरीसा अर्जुन को बता देती है कि टच गे है, तो अर्जुन ये बात जानकर फूले नहीं समाता और वो टच की इस सच्चाई को बाहर निकालने के लिए प्लानिंग करने लगता है। दूसरी तरफ वादी और सारुत एक दूसरे से ज्यादा नहीं मिल पाते, तो वो दूर रहकर ही एक दूसरे से अपना प्यार जताते हैं। इधर अर्जुन टच को चैन के करीब लाने की कोशिश करता है ताकि उसके अंदर का प्यार फिर से जाग जाए और वो दोनों फिर से एक साथ हो जाए, ताकि अर्जुन के पास टच के खिलाफ सबूत हो जाए कि वो एक गे है। और अर्जुन जानबूझकर टच को इमोशनली चैन के करीब लाने की कोशिश करता है कि तभी वहाँ पर टाइम आ जाता है और अर्जुन की इस हरकत पर अर्जुन को खूब डांटता है और यहाँ पर फिर से इन दोनों में लड़ाई हो जाती है। तो टच टाइम को शांत करता है और कहता है हम यहाँ पर काम करने आते हैं तो सिर्फ काम पर ही ध्यान दो। और टच ये कहकर वहाँ से चला जाता है। आगे टाइम अपने भाई से माफी मांगता है और कहता है भाई मुझे माफ कर दो, लेकिन जब भी मैं उन लोगों को आपके करीब देखता हूँ तो मुझे बहुत ही गुस्सा आता है। तो टच कहता है मैं तुम्हारी फीलिंग समझता हूँ, लेकिन मैं भी कोई छोटा बच्चा नहीं हूँ, मुझ में भी समझ है, मैं इस मामले को हैंडल कर लूंगा। कि तभी टच को हॉस्पिटल से कॉल आता है और हॉस्पिटल वाले टच को बताते हैं कि उसका स्पर्म हेल्दी नहीं है, इसलिए वो बाप नहीं बन सकता। तो टच जैसे ये बात सुनता है उसके पैरों तले तो जमीन ही खिसक जाती है और वो ये बात टाइम को बताता है और कहता है तुम लोगों ने मुझसे जो भी उम्मीदें लगाई थी मैंने उन सारी उम्मीदों पर पानी फेर दिया है, क्योंकि मैं बाप नहीं बन सकता, क्योंकि मैं एक गे हूँ और गे बच्चे पैदा नहीं कर सकते। तुम्हें पता है अगर मैंने इस खानदान को वारिस नहीं दिया तो हमने आज तक जो भी मेहनत की वो सब बर्बाद हो जाएगी और हमारे दादा और पापा की मेहनत से खड़ी की गई ये कंपनी उस अर्जुन के हाथ लग जाएगी। मैंने बहुत कोशिश की कि मैं सब कुछ ठीक कर दूं, लेकिन मैं कुछ भी नहीं कर पाया। उल्टा मैंने अपने भाई को ही चोट पहुंचाई जिससे मैं बहुत प्यार करता हूं, उसकी गर्लफ्रेंड को हायर करके अपनी वाइफ बनाकर, लेकिन ये सब करने का भी क्या फायदा हुआ, अंत में हमारे हाथ कुछ भी नहीं लगा। तो टाइम कहता है ऐसा मत कहो भाई, कोई ना कोई रास्ता जरूर निकल जाएगा, आप प्लीज उम्मीद मत हारो। तो टच कहता है प्लीज टाइम ये सब मत कहो, ये सब सुन सुनकर मैं पूरी तरह थक चुका हूँ, इसलिए तुम अभी घर जाओ, ठीक है। और टच टाइम को घर भेज देता है। आगे टाइम घर आता है तो यादा कहती है तुम ऑफिस से इतनी जल्दी क्यों आ गई, तुम्हारा भाई कहाँ है? तो टाइम कहता है माँ वो अभी ऑफिस में ही है, उसे कुछ काम था। तो यादा कहती है तुम अपने भाई को ऑफिस में अकेला छोड़कर कैसे आ गए, तुम्हें पता है ना ऑफिस में चैन भी है। तो टाइम कहता है मैं अपनी मर्जी से नहीं आया हूँ माँ, टच ने मुझे जबरदस्ती घर भेजा है। दूसरी तरफ टच वॉशरूम में होता है कि तभी वहाँ पर चैन आ जाता है और चैन टच को सेड्यूस करने की कोशिश करता है और कहता है मुझे भी पता है तुम मुझे बहुत मिस कर रहे हो, अगर तुम मुझे इतना ही मिस कर रहे हो तो आज मुझसे मिलने के लिए सेकेंड फ्लोर पर आ जाना, सेकेंड फ्लोर पर कोई भी नहीं होता, वहाँ पर हम दोनों मिलकर रोमांस में गोते लगाएंगे। और चैन ये कहकर वहाँ से चला जाता है। इधर अर्जुन उन दोनों की सारी बातें सुन लेता है और उसके दिमाग में एक प्लान आता है टच को फंसाने का।
दूसरी तरफ टाइम को समझ में नहीं आता कि वो अपने भाई को रिलैक्स फील कैसे करवाए और उसे कैसे समझाए कि इसमें उसकी कोई गलती नहीं है। कि तभी वहाँ पर नुत आ जाती है तो टाइम कहता है क्या मैं यहाँ पर कुछ देर रह सकता हूँ? तो नुत कहती है हाँ। आगे टाइम नुत को बता देता है कि टच को हॉस्पिटल से कॉल आया था और उसका रिपोर्ट नेगेटिव आया है, जिस वजह से टच बहुत ही परेशान है। तो नुत कहती है मैं टच की फीलिंग समझ सकती हूँ, उसे बहुत ही बुरा लग रहा होगा क्योंकि उसने इस बार बहुत ज़्यादा उम्मीद लगाई थी कि उसका रिपोर्ट पॉजिटिव ही आएगा, पर ऐसा नहीं हुआ। जब किसी की उम्मीद टूटती है ना तो बहुत बुरा लगता है। मैं टच की फीलिंग्स को समझ सकती हूँ कि उसे कैसा फील हो रहा होगा। आगे टाइम और नुत एक दूसरे के साथ टाइम स्पेंड करते हैं और एक दूसरे को रिलैक्स फील करवाने की कोशिश करते हैं। दूसरी तरफ टच भी अपनी फीलिंग्स पर कंट्रोल नहीं कर पाता और वो चैन से मिलने के लिए उसके पास चला जाता है। आगे वो दोनों साथ में बहुत ही रोमांटिक रात स्पेंड करते हैं और इधर अर्जुन इसी मौके का फायदा उठाकर उन दोनों की वीडियो बना लेता है और वो ये वीडियो जाकर मरीसा को दिखाता है। तो मरीसा जब उन दोनों के ऐसे वीडियोस देखती है वो तो पूरी तरह शॉक्ड ही हो जाती है। आगे अर्जुन मरीसा को कहता है मेरे पास हुकुम का इक्का आ गया है, इस वीडियो से मैं टच को इस कंपनी से बाहर निकाल दूंगा और उसके बाद ये कंपनी हमेशा हमेशा के लिए मेरी हो जाएगी।
बाहर
तो मरीसा कहती है तुम्हें अपना प्रॉमिस याद है ना? तो अर्जुन कहता है हाँ मुझे याद है, बताओ तुम्हें कितने पैसे चाहिए, मैं तुम्हें मुंह मांगी कीमत दूंगा। तो मरीसा कहती है मैंने सुना है तुम्हारी वाइफ तुम्हें डाइवोर्स दे रही है, अगर तुम दोनों का डाइवोर्स हो गया तो 2 साल के अंदर तुम्हें बच्चा नहीं हो पाएगा और जब तुम्हें बच्चा नहीं होगा तो ये सारा बिजनेस टाइम को चला जाएगा। तो अर्जुन कहता है मैं इस बारे में सोच रहा हूँ, कोई ना कोई रास्ता निकल जाएगा। तो मरीसा कहती है मेरे पास एक आइडिया है, क्यों ना तुम अपना बच्चा मेरी कोख में पालो, वैसे भी तुम्हारा डाइवोर्स हो ही रहा है तो डाइवोर्स के बाद तुम मुझसे शादी कर लेना और मैं तुम्हारे खानदान को वारिस दूंगी, इससे तुम्हारा बिजनेस हमेशा हमेशा के लिए तुम्हारे पास ही रहेगा। तो अर्जुन कहता है ये आइडिया बुरा तो नहीं है, लेकिन इससे पहले तुम्हें प्रेग्नेंट होना होगा, उसके बाद ही मैं तुमसे शादी करूंगा। और वो दोनों प्रेग्नेंट होने की तैयारी में लग जाते हैं। आगे टच घर आता है तो बेचारा बहुत ही सैड रहता है। तो नुत कहती है इस तरह हार मत मानो, कोई ना कोई रास्ता निकल ही जाएगा। तो टच कहता है कोई रास्ता नहीं निकलने वाला, मैं कभी भी बाप नहीं बन सकता और मैंने अपनी इस बेवकूफ़ी में तुम्हारी भी लाइफ बर्बाद कर दी। तो नुत कहती है तुमने मेरी लाइफ कभी भी बर्बाद नहीं की, जितना भी टाइम मैंने तुम्हारे साथ गुजारा है वो मेरी लाइफ का सबसे अच्छा पल है, तुमने मुझे वो सारी खुशियाँ दी जो एक लड़की डिजर्व करती है, इसलिए प्लीज अपने आप को बुरा फील मत करवाओ। अगले दिन मंथ के सेल्स की रिपोर्ट की मीटिंग होती है तो सारे बोर्ड मेंबर्स और दादी भी ऑफिस आते हैं उस मीटिंग को अटेंड करने के लिए। तो टच सबके सामने प्रेजेंटेशन देता है और सबको बताता है कि पिछली बार की तरह इस बार भी कंपनी को बहुत फायदा हुआ है। तो दादी ये सब देखकर बहुत ही खुश होती है कि तभी इंटरनेट पर एक वीडियो वायरल हो जाती है और सारे लोग उस वीडियो को देखकर गॉसिप करने लगते हैं। तो दादी कहती है तुम लोग क्या गॉसिप कर रहे हो और क्या देख रहे हो, मुझे भी बताओ। और दादी उन लोगों से जिद करने लगती है कि आखिरकार क्या चल रहा है। आगे वो लोग वो वीडियो पूरी बोर्ड मेंबर के सामने चला देते हैं जिसमें टच चैन के साथ संबंध बना रहा होता है। तो सारे लोग ये वीडियो देखकर तो पूरी तरह शॉक्ड हो जाते हैं कि आखिरकार ये सब क्या चल रहा है।
और दादी को ये सब देखकर तो बहुत बड़ा सदमा ही लग जाता है। आगे दादी टच पर बहुत ही गुस्सा करती है और कहती है, मुझे तुमसे ऐसी उम्मीद नहीं थी, मैंने तुम्हें पहले भी कहा था ना, अगर तुम मुझसे कोई बात छुपा रहे हो तो प्लीज़ मुझे बता दो, क्योंकि मैं नहीं चाहती कि मुझे तुम्हारे बारे में बाहर से पता चले, लेकिन तुमने मेरी एक बात भी नहीं मानी और तुमने मुझे वो चोट पहुंचाई है जिसके बारे में मैं कभी सोच भी नहीं सकती थी। और तुमने अपनी इस कमी को छुपाने के लिए एक लड़की को हायर किया और उससे शादी की। टच, मुझे तुमसे ऐसी उम्मीद नहीं थी। तो वो लोग दादी को समझाने की कोशिश करते हैं पर दादी किसी की भी बात नहीं सुनती। कि तभी वहाँ पर अर्जुन भी आ जाता है जले पर नमक छिड़कने का काम करने के लिए और सबके सामने अनजान बनने की कोशिश करता है कि उसे इस बारे में तो कुछ पता ही नहीं था। और अर्जुन टच पर घटिया घटिया इल्ज़ाम लगाने लगता है और उसे बुरा भला कहने लगता है। तो टच को भी गुस्सा आ जाता है और टच पहली बार अर्जुन को खींचकर एक मुक्का मारता है। तो टाइम टच को रोक लेता है और यहाँ पर दोनों परिवार में जमकर लड़ाई होती है। तो दादी अपने परिवार को इस तरह लड़ते हुए देखकर पूरी तरह परेशान हो जाती है और सबको चुप कराती है और कहती है, मैंने तुम लोगों को पाल पोस कर इसलिए बड़ा नहीं किया था कि तुम लोग उसे को बर्बाद करने के पीछे लग जाओ। आगे टच दादी से माफी मांगता है पर दादी उसकी एक बात नहीं सुनती और इसी चक्कर में दादी की तबीयत अचानक खराब हो जाती है। आगे वो लोग उसे हॉस्पिटल लेकर जाते हैं तो दादी की हालत इतनी खराब हो जाती है कि उनका ऑपरेशन करना पड़ता है। इधर अर्जुन सारा इल्जाम टच पर लगा देता है और कहता है, तुमने कंपनी को बर्बाद कर ही दिया है, अब तुमने दादी की भी ऐसी हालत कर दी है कि वो मरने के कगार पर आ गई। अगर दादी को कुछ भी हो गया ना टच, तो मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। और अर्जुन यहाँ पर टच पर ही सारा इल्जाम लगाने लगता है क्योंकि करनी तो उसकी होती है पर वो सारा इल्जाम टच पर लगाता है। तो टाइम को ये सब देखा नहीं जाता और वो अर्जुन को खींचकर मारता है और यहाँ पर दोनों भाई में जमकर लड़ाई होती है। तो टच उन लोगों की बातें सुन लेता है और बिना कुछ कहे वहाँ से चला जाता है। आगे वरांग भी यादा को सुनाने से पीछे नहीं हटती, तो यादा भी स्ट्रांग बनी रहती है और कहती है, चाहे तुम कुछ भी कर लो, तुम मेरी जगह कभी भी नहीं पा सकती, समझी। आगे टच अपना सारा गुस्सा खुद पर निकालता है और कहता है, ये सब मेरी वजह से हुआ है, मेरी वजह से आज दादी की ऐसी हालत हो गई है और मेरी ही वजह से बिजनेस बर्बाद होने के कगार पर आ गया है। और टच खुद को ही सब चीजों के लिए ब्लेम करने लगता है। तो टाइम टच को संभालता है और कहता है, भाई इसमें आपकी कोई गलती नहीं है, प्लीज अपने आप को ब्लेम मत करो। दूसरी तरफ ये वीडियो इतनी वायरल हो जाती है कि चैन के भी रेपुटेशन पर बात उठ जाती है और सारे मीडिया वाले चैन से घटिया घटिया सवाल पूछने लगते हैं, पर चैन के पास कोई जवाब नहीं होता। आगे चैन के मैनेजर कहती है, आखिरकार ये सब क्या चल रहा है। तो चैन इस बात से इनकार करने लगता है कि वो इस वीडियो में नहीं है। तो उसकी मैनेजर कहती है, मैंने तुम्हारे पूरे शरीर को देखा है और मैंने तुम्हारे साथ वो सब किया है जो एक लड़के और लड़की के बीच में होती है, और मुझे तभी पता चल गया था कि तुम्हारी बॉडी में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम जरूर है, लेकिन मैंने कभी भी इसे माइंड नहीं किया। लेकिन मुझे नहीं पता था कि तुम इतनी बड़ी बेवकूफ़ी करोगे। मैंने तुम्हें पहले भी समझाया था, जितनी आसानी से तुम ऊपर गए हो उतनी आसानी से तुम नीचे भी गिर सकते हो, लेकिन तुमने मेरी बात नहीं मानी।
तो चैन यहाँ पर अपने आप को बचाने के लिए सारा इल्ज़ाम टच पर लगा देता है कि उसने ही उसके साथ ज़बरदस्ती की थी, इसमें तो उसका कोई हाथ भी नहीं है, वो ज़बरदस्ती उसके साथ सोना चाहता था। और चैन अपनी बातों से मैनेजर को इस तरह मैनिपुलेट करता है कि मैनेजर भी उसकी बातों में आ जाती है। आगे डॉक्टर उन लोगों को बताते हैं कि सर्जरी तो सक्सेसफुल हो गई है, पर दादी कोमा में चली गई है और वो कब जागेंगी इस बारे में हम कुछ भी नहीं कह सकते। तो वो लोग जैसे ये सुनते हैं तो वो लोग पूरी तरह शॉक्ड हो जाते हैं। आगे टच अपनी दादी से मिलने के लिए जाता है और अपनी दादी से माफ़ी मांगता है और टच अपनी दादी की ऐसी हालत का खुद को जिम्मेदार मानता है। आगे यादा घर जा रही होती है तो वो अपने बेटे को कहती है टेंशन मत लो, सब कुछ ठीक हो जाएगा। और यादा अपने बेटे को बाय कहकर वहां से चली जाती है कि तभी वहां पर ढेर सारे मीडिया वाले आ जाते हैं टच से सवाल पूछने के लिए। तो नुत और टाइम सारे मीडिया वालों को टच से मिलने के लिए रोकते हैं और टच को वहां से लेकर भाग जाते हैं। आगे वो लोग मीडिया वालों को गुमराह करके टच के पास जाते हैं पर वहां पर टच नहीं रहता। तो वो लोग परेशान हो जाते हैं कि आखिरकार टच गया तो गया कहाँ। दूसरी तरफ टच अपने पेंटा हाउस में जाता है और वहां जाकर खूब शराब पीता है और अपने कारनामों को याद करके शर्मिंदा होता है और ढेर सारे लोगों की कमेंट्स को पढ़ के बेचारा डिप्रेशन में चला जाता है। इधर नुत और टाइम घर आते हैं तो उसकी मॉम बताती है कि टच घर नहीं आया है अभी तक। तो वो लोग परेशान हो जाते हैं। तो यादा कहती है मुझे अपने बेटे के लिए बहुत ही डर लग रहा है, कहीं वो अपने आप को कुछ कर ना ले, प्लीज़ मेरे बेटे को ढूंढो टाइम। तो टाइम और नुत टच को हर जगह ढूंढते हैं तो उन्हें याद आता है कि टच जब भी परेशान होता है या अपसेट होता है तो वो हमेशा पेंटा हाउस जाता है। तो वो लोग टच को ढूंढने के लिए पेंटा हाउस जाते हैं और वो हर जगह टच को ढूंढते हैं कि तभी उन लोगों की नज़र टच पर पड़ती है जहाँ पर टच ने खुदकुशी कर ली होती है। तो वो लोग टच की ऐसी हालत देखकर तो पूरी तरह सदमे में चले जाते हैं और टाइम अपने भाई की ऐसी हालत देखकर तो कुछ कह भी नहीं पाता। आगे वहाँ पर पुलिस आती है, जांच पड़ताल करती है और टच की बॉडी को लेकर वहाँ से चली जाती है। आगे टच की बॉडी हॉस्पिटल पहुँचती है तो यादा अपने बेटे की ऐसी हालत देखकर तो पूरी तरह सदमे में चली जाती है और पागलों की तरह रोती है। तो टाइम अपनी मॉम को संभालता है तो नुत भी यादा को संभालने की कोशिश करती है, पर यादा अपना सारा गुस्सा नुत पर निकालती है और कहती है तुम्हारी वजह से मेरा बेटा आज इस दुनिया में नहीं है, अगर तुमने मेरे बेटे को जरा सा भी प्यार किया हो तो वो कभी भी उस घटिया चैन के पास नहीं जाता, तुमने ही मेरे बेटे को मारा है, मेरी नजरों के सामने से दूर हो जाओ। और यादा नुत को ही मारने लगती है तो टाइम अपनी मॉम को संभालता है। आगे नुत घर जाती है और टच को याद करके नुत खूब रोती है। इधर टाइम का भी हाल बहुत ही बुरा रहता है और वो अपने भाई को याद करके पागलों की तरह रोता है। तभी वहाँ पर नुत आती है सूट लेकर। तो टाइम नुत के चोटों के निशान देखता है तो उसके चोटों पर मलहम लगाता है और कहता है मेरी मॉम ने तुम्हारे साथ जो भी किया उसके लिए प्लीज़ मेरी मॉम को माफ़ कर देना। मॉम बहुत ही परेशान थी, उन पर तो दुखों का पहाड़ टूट गया है जिस वजह से वो इस तरह रिएक्ट कर रही है।
प्लीज़ मॉम की इस हरकत के लिए उन्हें माफ़ कर देना। तो नुत कहती है मुझे मॉम की किसी बातों का कोई बुरा नहीं लगा, मुझे पता है मॉम को हम लोगों से भी ज़्यादा दुख है क्योंकि उन्होंने अपना बेटा खोया है। वैसे तुम कैसे हो? तो टाइम कहता है मुझे नहीं पता, मेरा भाई अब इस दुनिया में नहीं रहा और मैं अपने भाई के बिना इस दुनिया में क्या करूँगा, मैं उसके बिना तो कुछ कर भी नहीं सकता। और टाइम ये कहकर रोने लगता है। तो नुत टाइम को संभालती है और दोनों एक दूसरे के गले पड़कर खूब रोते हैं। अगले दिन वो लोग टच की बॉडी लेने के लिए हॉस्पिटल जाते हैं तो उन लोगों को बॉडी बहुत ही लेट से मिलती है।
तो
टाइम डैन से पूछता है ये सब क्या चल रहा है, उन लोगों ने तो कहा था कि टच की बॉडी रेडी हो गई है और हम ले जा सकते हैं, फिर ये सब क्या चल रहा है? तो डैन कहता है जब हमने तुम्हारे भाई का पोस्टमार्टम किया तो हमें ये पता चला कि तुम्हारे भाई का मर्डर हुआ है, उसने खुदकुशी नहीं की है, उसे जब फांसी से लटकाया गया था उससे पहले ही तुम्हारे भाई की मौत हो गई थी और इस मर्डर को सुसाइड का नाम देने के लिए ये सारा षड्यंत्र रचा गया है। तो वो लोग जैसे ये सुनते हैं कि टच ने खुदकुशी नहीं की थी बल्कि उसका मर्डर हुआ है, तो वो लोग ये बात सुनकर पूरी तरह शॉक्ड हो जाते हैं। तो डैन कहता है क्या तुम्हें किसी पर शक है जो टच के साथ ये सब कर सकता है? तो टाइम कहता है मुझे अर्जुन पर शक है क्योंकि वो मेरे भाई को बिजनेस से हटाने के लिए किसी भी हद तक जा सकता है। तो डैन कहता है मैं इस मर्डर की पूरी जांच पड़ताल करूंगा और तुम्हारे भाई को इंसाफ दिलाऊंगा, लेकिन तब तक तुम लोगों को शांत रहना होगा और तुम लोगों को ये बात सबसे छुपानी होगी कि तुम लोगों को पता है कि टच का मर्डर हुआ है, ना कि उसने खुदकुशी की है, क्योंकि अगर ये बात लीक हो गई तो वो हत्यारा चौकन्ना हो जाएगा और हम उसे पकड़ नहीं पाएंगे।